दोस्तो नमस्कार आज बनाएंगे सूजी और आलू के कॉंबनेशन का बहुत ही बैतरी नास्ता दोस्तो तो दोस्तो सबसे पहले कड़ाई में हाफ लिटर के करीब पानी को अड़ करेंगे अब इसमें अड़ कर देंगे एक चम्मत चिली फ्लेक्स एक चम्मत जाएगा कुकिंग वायल स्वाद अनुसर नमक अब एक कटोरी सूजी ले लिए हैं लगबग 200 ग्राम के करीब होगा तो थोड़ा थोड़ा इसमें हम एड़ करेंगे और मिलाते जाएंगे फानली दोस्तों यहाँ पर सूजी का एक बहतरीन सा डो बनकर तयार हो चुका है एकदम ब्यूटिफुल अब दोस्तों इसे एक बरतन में हम निकाल लेंगे अब सूजी के इस डो में दोस्तों हम तीन मीडियम साइज के उबले हुए आलो को कद्दुकस कर लेंगे चमच चाट मसाला अब हथेली में थोड़ा सा वाइल लगा लेंगे और इसों अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो फानली दोस्तों हमारे नास्ते का फानली डोबनकर तयार हो चुका है बहुती बहतरीन अब दोस्तों इसे हम छोटे-छोटे आकार में बना लेंगे में बनाए चोकि हमें दोस्तों ये आकार बहुत ही beautiful लगता है तो हम इसी आकार में बना कर तयार कर लेंगे तो finally दोस्तों सारा सेप बनकर तयार हो चुका है एकदम beautiful अब इसे हम दोस्तों deep fry कर लेंगे तो कड़ाई में दोस्तों कुकिंग वाइल को अच्छे से गरम कर लिए हैं अब गैस की फ्लेम को थोड़ा सा मेडियम कर देंगे और इसे हम एड़ करते जाएंगे तो फाइनली दोस्तों 6-7 मेडियम फ्लेम में फ्राई कर चुके हैं और यह एकदम सुनेरा सुनेरा ब्राउन ब्राउन पहुत ही क्रिस्पी फ्राई होकर तयार है इसे अब निकाल लेंगे दोस्तों तो बाकी के बच्चे नास्ते को भी हम फ्राई कर लेंगे उसी प्रकार तो फाइनली दोस्तों यह भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन ब्राउन हो चुका है इसे भी निकाल लेंगे तो लिजिए दोस्तों बहुती बहतरीन तरीके से तयार है सुजी आलू का या लाजबाम नास्ता वो भी दोस्तों खटी मिठी चटनी के साथ दोस्तों इस नास्ते की जो उपरी लियर है जितना क्रिस्पी है हम दिखा रहें आपको यह देखिए कर रहा है ना आवाज कर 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 और अंदर से दोस्तों उतना ही सुपर सॉप्ट है यह देखिए बाहरी लियर दोस्तो एकदम क्रिस्पी और अंदर एकदम सुपर सॉप इसको दोस्तो चटनी के साथ डिप कीजिए और खाईए इसके बैतरीन स्वात के दोस्तो आप दिवाने हो जाएंगे तो आज का ये सुपर टेस्टी जटपट बनने वाला अलू सुजी का या लाजवाब नास्ते की रेसिपी आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तो आपसे मिलते हैं अगली लिलिस्यास रेसिपी के साथ नमस्कार